इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Tegrital Divitabs एक मिर्गी रोधी दवा है जिसका उपयोग मिर्गी के इलाज के लिए किया जाता है। यह कुछ प्रकार के दौरे, फिट बैठता है, को रोकने में मदद करता है। यह चेहरे, सिर और गर्दन की दर्दनाक स्थिति के लिए भी निर्धारित है, जिसे ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया और मधुमेह से संबंधित तंत्रिका दर्द, मधुमेह न्यूरोपैथी के रूप में जाना जाता है। Tegrital Divitabs को भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जाना चाहिए, लेकिन इसे हर दिन एक ही समय पर लें। खुराक और आपको इसे कितनी बार लेने की आवश्यकता है, यह आपके डॉक्टर द्वारा तय किया जाएगा ताकि आपको अपने लक्षणों को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके। इसे धीरे धीरे बढ़ाया जा सकता है। कई अन्य दवाएं इस दवा के साथ हस्तक्षेप कर सकती हैं, इसलिए अपने चिकित्सक को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप यह सुनिश्चित करने के लिए ले रहे हैं कि यह सुरक्षित है। आप इस दवा को भोजन के साथ या भोजन के बिना ले सकते हैं, लेकिन अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इसे हर दिन एक ही समय पर नियमित रूप से लें। जब तक आपको सलाह दी जाती है तब तक यह दवा लेना महत्वपूर्ण है, भले ही आप अच्छा महसूस करें। एक भी खुराक न लेने से दौरे पड़ सकते हैं और यदि आप इसे अचानक लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिति और ख़राब हो सकती है। इस दवा के सबसे आम Side effects में मतली, उल्टी, चक्कर आना, थकान या नींद, अस्थिरता, संतुलन विकार, कब्ज, शुष्क मुंह और खुजली शामिल हैं। कुछ लोगों को धुंधली दृष्टि और अस्पष्ट भाषण विकसित हो सकता है। अधिकांश दुष्प्रभाव गंभीर नहीं होते हैं। हालांकि, अपने चिकित्सक को तुरंत बताएं कि क्या आपको त्वचा पर दाने दिखाई देते हैं, या यदि आपका मूड उदास हो जाता है, या यदि आप अपने आप को नुकसान पहुंचाने के बारे में कोई विचार विकसित करते हैं। Tegrital Divitabs लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको दिल की समस्या, किडनी या लीवर की बीमारी, पेशाब करने में कठिनाई या डिप्रेशन जैसी कोई मानसिक बीमारी है। ये स्थितियां आपके उपचार को प्रभावित कर सकती हैं। आपको उपचार शुरू करने से पहले कुछ रक्त परीक्षण जैसे सीबीसी की सलाह दी जा सकती है और फिर समय समय पर आपकी प्रगति की निगरानी के लिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।